दोस्तों इंसान को गलतियों का पुतला कहा जाता है पर इंसान को उसकी एक गलती की जादा से जादा कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ सकती है क्या आपने कभी इस बारे में जानने की कोशिस की है अगर नहीं जाना तो आज हम ऐसी घटनाओं के बारे में जानेंगे जब की एक छोटी सी गलती अर्बो खर्बो की साबित होई दोस्तों आज हम मानो इतिहास की सबसे महंगी गलतियों के बारे में जानेंगे वीडियो सुरू करने से पहले आप हमारे यूनिवर्स आडवेंचर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस बेल आइकन को दबा दे हर खरीदे गए टिकिट का वो नंबर एक कागच पे लिख के रखती और जब उस लौटरी के नंबरों को टीवी पर दिखाया जाता तब वो नंबर चेक करती थी 2010 के एक दिन वो लौटरी के रिजल्ट्स देखने के लिए टीवी के सामने बैठी उसे पता चला कि उसने लौटरी जीत ली है उसने लौटरी में 1100 करोंड रुपए जीत लिये थे उसने जल्द ही जाके ये बात अपने पती को बताई पर पती बहत हैरान रह गये क्योंकि उसने सारे लौटरी के टिकेट्स कचड़ा समझ के कूड़े में फेक दिये थे जिसकी वज़ा से वो कभी भी अमीर नहीं बन पाए अगर आप रेगुलरली इंटरनेट यूज करते हो तो आपको पता ही होगा कि आज के दिनों बिटकोईन इस ऑनलाइन चलन की क्या हैमियत लें 2009 में 7500 बिटकोईन खरीद लिये थे उस वक्त बिटकोईन की कीमत ना के बराबर थी इसलिए जेम्स ने बिटकोईन जमा की हुई दस्ता बेजवाली ड्राइब को सम्हाल के नहीं रखा और गलती से कहीं फेक दी पर उसके 4 साल बाद 2013 में उन 7500 बिटकोईन की कीमत होत अगर आप काफी पुराने इंटरनेट यूजर हो तो आपने एकसाइट.com के बारे में तो सुना ही होगा अगर नहीं सुना तो आपको बता दें कि ये एक टेक कमपनी थी जब याहू इस दुनिया का सबसे ज़्यादा सर्च किया जाने वाला सर्च इंजन था तब एकसाइ बेल की ये सबसे बड़ी भूल थी क्योंकि जो कमपनी उस वक्त 43 करोन रुपे में मिल रही थी आज उसकी कीमत 32 लाग करोन रुपे है और शायद ये मानो इतिहास में पैसो की मामले में सबसे महंगी भूल होगी 1866 में रसिया की राजा अलेक्जेंडर दूतिय ने अलास्का को बस बर्प से भरी जगा समझ कर अमेरिका को मातर 50 करोन रुपे में बेज दिया और बाद में अमेरिका को महां सोना और अने कई खनिच पदार्थ मिले जिससे उसकी कीमत 1000 गुना बढ़ गई और आज अलास्का की कुल कीमत 3 लाग करोन रुपे है अपल कमपनी के स्टीव जॉब्स और स्टीव ओजबीन के बाद तीसरे फाउंडर रोन वायन ने 1976 में अपने पास मौजूद कमपनी के 10% शेर्स मातर 800 डॉलर यानी की 5000 रुपे में बेज दिये थे अगर आज वो शेर्स उनके पास होते तो आज वो बाकी दो फाउंडर्स की तरह करोन पती होते रोन वायन आज 2 लाग करोन रुपे के मालिक होते साल 2000 में थेम्स नदी पे एक ब्रीज बनाया गया था जिसे नाम दिया गया था The Millennium Bridge देखने में बेहत खूबसूरत इस ब्रीज का जब उधगाटन किया गया तो उसे खोलने के तीन घंटे बाद इसे बंद कराना पड़ा क्योंकि लोगों की भारी आवाजाही से ये ब्रीज आगे पीछे हिल रहा था इस कमी को दुरुस्त करने के लिए फिर से 40 करोन रुपे का बजट तयार किया गया जो बाद में तकरीबन 130 करोन रुपे पहुँच गया इसलिए इसे सबसे महंगी मानवी गलती के लिस्ट में शामिल किया जाता है आज के लिए दोस्तों बस इतना ही आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करना न भूले और आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं वो मुझे कमेंट में जरूर बताएं फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार